<laughs> यहाँ पर गेम को समझिए, देखिए किस तरह से काम हो रहा है। आप यहाँ से हम लोग चार्ट्स ओपन कर लेते हैं। अभी देखिए स्ट्राइक प्राइस के अंदर कैसे आपके स्विंग ब्रेक हो रहे हैं ऊपर की तरफ। हंड्रेड रुपीज़ कुछ का प्राइस चल रहा है, एक सौ सात रुपये। यहाँ पर देखिए प्राइस हमारा यहाँ से ऊपर की तरफ प्राइस स्विंग ब्रेक कर रहा है, लेकिन होता क्या है एक्चुअली, जो लाइन्स आप अपने स्पॉट के चार्ट के ऊपर ड्रॉ करोगे आपको उसके अकॉर्डिंग चलना होगा, ना कि स्ट्राइक प्राइस के अंदर अगर आप स्विंग चले जा रहे हैं या स्विंग ब्रेक हो रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग नहीं। जैसे यहाँ पर देखिए प्राइस अगर स्विंग ब्रेक करेगा तो बहुत से लोग हो सकता है यहाँ से एंट्री ले लिए हों या जिन्होंने शॉर्ट किया हुआ हो वो निकल गए हों। जाने दीजिए इसको जहाँ जा रहा है। हम लो-, हम लोगों ने किया है शॉर्ट, अगर प्राइस नीचे गिरता है तभी लॉस होगा, अदरवाइज लॉस होना ही नहीं है, नहीं होगा लॉस। इतना कॉन्फिडेंस के साथ हम बैठे हुए हैं। पंद्रह क्वान्टिटी हैं, चाहते तो तीन चार और ले सकते थे, ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ट्रेड एग्जीक्यूट करने के पीछे, आज का ट्रेड एग्जीक्यूट करने के पीछे का जो पर्पस है, मेन चीज़ बस यही है कि सिस्टम्स के ऊपर बस अप्लाई कर दो, आप स्टॉक्स के ऊपर मन लगा के, जान लगा के प्रैक्टिस करो। एक बार वहाँ मास्टर हो गया ना, फिर आप डेरिवेटिव्स हो, चाहे स्टॉक्स हो, चाहे क्रिप्टो हो, चाहे फॉरेक्स हो, कोई भी सेगमेंट उठा लो, ट्रेड आप सब कर दोगे। अभी लास्ट देखिए थर्सडे के सेशन में हम लोग क्या किया था, बैंक निफ्टी में दस लॉट के साथ काम किया था, वही मेथड था जो अभी चल। अभी देखिए रेड कैंडल बन रही है, किस तरह से मार्केट ऊपर की तरफ पलटेगी। वॉल्यूम्स के जो भी कंफर्मेशन मिल रहे हैं, आप देखना volume को अगर पढ़ना आप सीख लिए, यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स के जो कंफर्मेशंस मिल रहे हैं ना, जिस तरह से मार्केट ऊपर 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 volume ऊपर जा रही है ना, प्राइस नीचे नीचे नीचे, ये बनाता चला जा रहा है सपोर्ट, यहाँ पर सपोर्ट्स हो रहे हैं। अभी देखिएगा मार्केट यहाँ से एकदम से ग्रीन कैंडल बनाएगी, जितना भी लॉस है ना ये सारा का सारा माइनस में होकर के आपका प्रॉफिट में चला जाएगा। होल्ड करो बस, सिर्फ पेशेंस के साथ होल्ड करो, कुछ नहीं करना है। ये दिल्ली वाले गुरुजी का फॉर्मूला नहीं है <laughs> ये हम लोगों का फॉर्मूला है, वो बड़े लोग हैं, हम लोगों के पास उतना बड़ा कोई फार्मूला नहीं है। छोटे छोटे फार्मूला से लगा लो, चुपचाप बैठे रहो, आराम से काम करो, कोई आपदा नहीं, हमें तीन लाख चार लाख बीस लाख पचास लाख नहीं चाहिए। वहाँ सेमिनार में हमने देखा, आज हमने वीडियो स्क्रॉल की है, पता चल रहा है तीन लाख रुपए लोग दे करके, दो लाख रुपये जो भी उनकी फीस है दे करके लोग आ रहे हैं, और ज़्यादा आता नहीं है लेकिन पैसा दे दिया है। वो इंसान पंद्रह लॉट बीस लॉट के साथ जो लोग क्लासेस लेने आए उनको ट्रेड करवा रहा है, वो क्या ही सीखेगा। सबसे पहली मेंटेलिटी तो उसकी यही हो जाएगी कि वो दो लाख तीन लाख रुपए जो दे करके आए क्लास में वो रिकवर करे। रिकवर करने के चक्कर में जितनी फीस दी है ना उसका दो गुना तीन गुना वो लॉस करेगा। सबसे पहला यही होगा, वो लॉस करेगा। तो क्या ही बेचारा वो सीखेगा, क्या काम करेगा, क्या वो घर जाएगा। हमें नहीं लग रहा है ये सारी चीज़ें जो बस आए और बीस लॉट दस लॉट के साथ में काम करना शुरू। सबसे पहली चीज़ तो सिस्टम के ऊपर कॉन्फिडेंस आना चाहिए। अब चल रहा है मार्केट चल रही है, हम लोग बैठे हुए हैं, कॉन्फिडेंस है तभी बैठे ना। हम बोल रहे हैं कि यहाँ से ग्रीन कैंडल बनेगी, हमने फ्यूचर तो देखा नहीं है। मालूम है कि जो भी आपका लॉस है, देखिए कितना चल रहा था, चल रहा था ना लॉस, सारा का सारा प्रॉफिट में आ गया, कर लो आप। अब यही कॉन्फिडेंस नहीं हो, अरे सौ का लॉस, अरे तीन सौ का लॉस, पाँच सौ का लॉस हो गया, अब क्या करें, निकल जाओगे आप। आपको घबराहट है, आपको डर है, आपको सिस्टम के ऊपर बिलीव ही नहीं है अपने। हमें बिलीव है, हम बैठे हैं। अब देखिए जाने दीजिए मार्केट जहाँ जाएगी, अगर ये नीचे नहीं गए तो प्रॉफिट ही होगा, और हमें पता है नीचे जाने के चांसेस कम है। प्रीमियम डीके का मज़ा उठाइए, थर्सडे का सेशन है आज, फेवर में ही जाएगी मार्केट। ज़ीरो हीरो वाले सब जो नाटक होता है, ज़ीरो हीरो ये वो सब लॉस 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 के अलावा हमें नहीं लग रहा है कुछ ज़्यादा तो लोग यहाँ से निकाल पाते होंगे अगर सिस्टम नहीं है तो। इतना हमें पता है मार्केट क्लोज होने से पहले पहले हम लोग प्रॉफिट में आएंगे, प्रॉफिट में ही बाहर निकलेंगे। इसको नीचे आना चाहिए। अभी जिस तरह का मूव दिखा रहा है फिलहाल यहाँ पर नहीं, हम लोग स्ट्राइक स्पॉट प्राइस पर आते हैं। ये जाएगा, ये ऊपर की तरफ भागेगा, अभी देखिएगा, ये देखिएगा अभी कितनी अच्छी ग्रीन कैंडल आपको बनाएगा। ये ड्रामा देख रहे हैं ना आप, हिस्ट्री चेक करिए, एक दो तीन चार पाँच लगातार वॉल्यूम्स ऊपर बढ़ रही हैं, सपोर्ट बनते चले जा रहे हैं। लोगों को क्या लग रहा होगा कि वॉल्यूम्स ऊपर जा रही हैं, प्राइस नीचे आ रहा है, स्ट्रॉन्ग है, शॉर्ट मार दो। आप मारो शॉर्ट, मैं आपको स्टॉप लॉस ले लूँगा। ये सिग्न ये सिग्निफिकेशंस होते हैं, इसमें कुछ ओवर कॉन्फिडेंस या कॉन्फिडेंस जैसी बात नहीं। ये मार्केट है, देखिए ये चल रही है, आप रीड करो ना, पढ़ो आप। बार बार इतनी ज़्यादा मात्रा में आपकी सेलिंग हो रही है, जितनी ज़्यादा सेलिंग होगी उतनी ज़्यादा सपोर्ट पर प्राइस बढ़ता चला जाएगा। ये सपोर्ट पर सपोर्ट्स के कन्फर्मेशंस होते हैं, आप चेक करो, आप हिस्ट्री चेक करो कब कब ये फॉर्मेशन बनी और मार्केट वहाँ से ऊपर की तरफ पलटी है। देखिए हमें चाहिए कि वॉल्यूम्स एक के बाद एक ऊपर की तरफ जाएं। देखिए क्या हुआ है यहाँ पर, तो चलिए मार्केट क्लोज ही हो गई, लेकिन देखिए उस दिन फिर मार्केट नीचे की तरफ नहीं आती, यहाँ से ऊपर ही चली गई थी। अगले दिन इसने गैप अप ओपनिंग दे दी। फिर देख लो आप, जहाँ पर भी वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई हो आपकी, ज़्यादा मात्रा में सेलिंग की volume जहाँ पर इंक्रीज हुई हो, ये चलिए यहाँ पर देख लीजिए, जैसे ये देखिए ये है ना, बाइंग की वॉल्यूम्स कितनी ज़्यादा यहाँ पर इंक्रीज हुई हैं। यहाँ पर देखिए क्या हुआ होगा, बहुत ज़्यादा दूर नहीं जाना है। ये देखिए बाइंग की वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई, प्राइस कितना भयानक नीचे आया। ऐसे थोड़ी ना हवा हवाई बैठ गए कि प्राइस ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा। कुछ चीज़ें हैं, देखी हैं, समझी है इतने दिन, जब काम आएंगे धीरे धीरे आपको। ऐसा थोड़ी ना है कि आप पाँच साल छः साल चार साल एक साल दो साल से ट्रेड कर रहे हो तो सारा वेस्ट है। नहीं मान लेते हैं कि चलिए आप प्रॉफिट में नहीं हो, लेकिन जो भी इतने दिन किया उसका एक अपना एक एक्सपीरियंस होता है, वो एक्सपीरियंस कहाँ आता है। कितनी वॉलेटाइल कैंडल बन गई इसने, देखिए प्रीवियस कैंडल का हाई भी तोड़ा, प्रीवियस कैंडल का लो भी तोड़ा। ये मास्किंग कैंडल, एक तरह से आप इसको इंगल्फिंग कैंडल के नाम से जानते होंगे। क्या बन गया अब इसका लो एक सपोर्ट बन गया, हाई रेजिस्टेंस बन गया, हाई टूटा प्राइस और ऊपर चला जाएगा। देखते हैं कब तक ये हमें फंसा करके रखता है, क्योंकि ग्रीन कैंडल्स तो बननी तय हैं। क्या हो रहा है, पैंतालीस रुपये के लॉस में अभी प्रॉफिट में आते देर नहीं लगेगी इसको। बड़ा ट्रेडर यही तो करता है, वो अपने लेवल को मार्क करके बैठ जाएगा, हर समय हर जगह वो थोड़ी ना ट्रेड एग्जीक्यूट करेगा। लीजिए अपना वो लेवल मार्क करके बैठ जाएगा। क्या हो रहा है, पिछले मूवमेंट पर मार्केट ने सेम भाव पर किस तरह के रिएक्शंस दिखाए थे, क्या हुआ था लास्ट टाइम में, उसको देखो, समझो, वहाँ पर वॉल्यूम्स कैसे आई थी। जब जब प्राइस आपका इस वाले एरिया पर आया है, यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स बढ़े हैं कि नहीं, प्राइस नीचे volume ऊपर, प्राइस नीचे volume ऊपर। वापस देखिए प्राइस यहाँ सपोर्ट पर नहीं आया, अगेन देखिए आज भी तो मार्केट उसी जगह पर है, है कि नहीं, प्राइस नीचे volume ऊपर, ये और ये। लोअर टाइम फ्रेम पर देखा था ना, फाइव मिनट पर जो ड्रामा चल रहा था वो तो इंक्लूडिंग ही है, वो वो भी चल रहा है, ठीक है। लीजिए समझ में आ रहा है ना, आप कर डालो एनालिसिस, जीरो से शुरुआत करो। आपको डेरिवेटिव स्ट्रेट करना है, डेरिवेटिव स्ट्रेट करो, कुछ दिन रुक जाओ, अगर चीज़ें समझ में आ रही हैं तो रुक जाओ, अगर चीज़ें समझ में आ रही हैं तो रुक जाओ, जीरो से शुरुआत करो। बहुत ज़्यादा लॉट, पाँच लॉट दस लॉट के साथ काम करो ना तो लॉट साइज़ कम कर दो। हम तो ये कहते हैं कि इक्विटी में काम करो, परफेक्शन की तरफ बढ़ो पहले, बड़े प्रॉफिट की तरफ नहीं, परफेक्शन की तरफ बढ़ो। आप अपना चैनल स्क्रॉल करो, उस पर आपको एक से एक strategy मिल जाएंगी। कई सारी strategy हैं जो कि हमने प्राइस एक्शन से रिलेटेड वहाँ पर डाली हैं, volume से रिलेटेड, प्राइस से रिलेटेड, volume और प्राइस को कैसे हम लोग मर्ज करके अपने लेवल्स निकालते हैं, कैसे एंट्रीज लेते हैं। एक नहीं कितने सारे हमने सिस्टम दिए, कोई भी एक सिस्टम उठा करके मास्टर करना शुरू कर दो। स्टॉक्स के ऊपर रीडिंग करो, स्टॉक्स के ऊपर प्रैक्टिस करो, स्टॉक्स को समझो, रीडिंग को वहाँ पर और ज़्यादा अपनी इम्प्रूव करो, तब धीरे धीरे करके फिर आप स्टॉक्स पर आओ। ज़ीरो से शुरुआत करो। हमारा अपना एक नियम होता है कि जब भी पूछा जाता है कि हमारी कैपिटल कितनी है, क्या हम काम कर सकते हैं, बिल्कुल पाँच हज़ार रुपये अगर अकाउंट में आपके पाँच हज़ार रुपये है ना, आप शुरुआत कर दो। मार्केट को इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि विनय के अकाउंट में पाँच हज़ार हैं और विकेश के अकाउंट में पचास हज़ार हैं, तो चलो पचास हज़ार रुपये वाले को प्रॉफिट दे दे। अगर अकल और एक्सपीरियंस पाँच हज़ार वाले अकाउंट के पास में है ना, तो पैसा उसी के पास जाएगा और वो पचास में से धीरे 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 पैसा बढ़ करके पाँच वाला पचपन कर लेगा अपना। एक्सपीरियंस नहीं है, अकल नहीं लगाओगे काम करते हुए तो फिर तो आपको मालूम ही है क्या होता है। ज़ीरो से शुरुआत करो, रूल्स बनाओ, रूल बुक अपनी रेडी करो, जो भी चीज़ें करनी है मार्केट स्टार्ट होने से पहले एनालिसिस कर लो कि हमें लाइव मार्केट में ऐसा ही करना है और लाइव मार्केट में अपने रूल्स को हमें चेंज नहीं करना। इस तरह से आप काम करो, आपको ना इम्प्रूवमेंट दिखाई पड़ेगा। लेकिन अगर आपाधापी में बस किसी को भी देख करके अरे यहाँ तो एक लाख प्रॉफिट आ रहा है, इसने बीस हज़ार का प्रॉफिट कर लिया, इसने पचास का कर लिया, इसने डेढ़ लाख का कर लिया, भाई करोड़ों में लोग प्रॉफिट निकाल रहे हैं, आप देखा देखी चालू हो जाओ। एक से एक गुरु जी हैं आपके। हम मना करते हैं आपको कि ऑप्शंस मत करो। पूरी मार्केट में कोई ऐसा नहीं कि जो कहे आपसे कि आप ऑप्शंस मत करो। हम बार बार बोलते हैं ऑप्शंस करो, लेकिन उससे पहले कुछ चीज़ें हैं उसको एनालाइज कर लो, समझ लो, पढ़ लो, तब जा कर के ऑप्शन ट्रेडिंग करो, आपको मज़ा आएगा। जानबूझ करके लॉस करवाना इसमें कोई आपकी बहादुरी नहीं है, कोई, कोई ये अच्छी बात नहीं है। अब देखिए मार्केट में ऊपर जाना शुरू कर दिया, जाने दीजिए उसको। अभी थोड़े बहुत तो प्रॉफिट में होंगे, लेकिन तीन सौ रुपये प्रॉफिट में चल रहे हैं। <laughs> अभी चलता रहेगा ये। हमने क्या कहना, लास्ट तक हम होल्ड करेंगे उसको, देखते हैं क्या होता है। और क्लोजिंग इसके ऊपर ही होगी।
मज़े लीजिए मार्केट के। अब डर के घबरा के बैठे रहेंगे, यार ऑप्शन है क्या करें, एक कैंडल दो कैंडल लेकर के। जैसे हम स्टॉक्स को ट्रेड कर रहे हैं वैसे ही ऑप्शन को ट्रेड करेंगे, लास्ट तक होल्ड करेंगे, छोड़ेंगे नहीं इतनी जल्दी इसको। इतने दिन जो मार्केट में हम लोगों ने प्रैक्टिस की वो बस यूं ही हवा हवाई नहीं कर दी है। अगर कोई एनालिसिस हम कर रहे हैं, रीडिंग कर रहे हैं, तो उसके ऊपर अपना एक बिलीव है, एक सिस्टम है जिसको कि कॉन्टीन्यूसली कॉन्फिडेंस के साथ में फॉलो किया जा रहा है। और उसी का ये नतीजा है कि हम बैठ करके इतनी देर आपसे बक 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 भी कर रहे हैं, हमारा ट्रेड भी चल रहा है, बगल में प्रॉफिट लॉस जो भी है वो सब चल रहा है अपना। अभी देखते हैं क्या होता है इसके अंदर। देखिए <laughs> भागी ना मार्केट ऊपर की तरफ। कितने लोगों ने यहाँ पर शॉर्ट किया होगा, रेड कैंडल बन रही शॉर्ट कर दो, रेड कैंडल बन रही शॉर्ट कर दो, रेड बन रही शॉर्ट कर दो, करो शॉर्ट। पॉइंट ऑफ एक्शन की जानकारी आपके पास नहीं है, कहाँ से क्या करना है इसकी जानकारी नहीं है, तो करो आप। किस लेवल पर वॉल्यूम्स बढ़ेंगी, किस लेवल से वॉल्यूम्स कम हो जाएंगे, कहाँ पर कंसोलिडेशन आएगा, ये सारी चीज़ें volume हमें इंडिकेट करती हैं। सारी चीज़ें प्रीवियस हिस्ट्री का जो डाटा है ना, ये सब कुछ हमें बताता है कि कहाँ पर क्या हो सकता है। इंडिकेशंस मिलते हैं, देखिए प्रोबेबिलिटी के अकॉर्डिंग ही सारा काम हो रहा है, तो सब कुछ पता चल जाता है। आपको बस क्या करना है, उसी जगह पर अपने कंफर्मेशंस लेने और ट्रेड एग्जीक्यूट कर देना, बाकी तो मार्केट कर लेगी। डरना घबराना नहीं है। एग्जीक्यूशन से पहले एक वो होता है कि ओवर कॉन्फिडेंस में आ गए, ओवर कॉन्फिडेंस में बैठ करके फिर जो भी मन किया उतनी क्वांटिटीज मार दी, हो रहा है ना मूवमेंट। अब देखिए पहले की सारी volume आपको कम लग रही होंगी, पूरे दिन में जाकर के अब यहाँ पर वॉल्यूम्स आई हैं, प्रॉफिट बन रहा है, चलने देते हैं इसको, कितना चलेगा देख लेंगे इसको भी। पाँच सौ हो गया, एक लॉट में पाँच सौ रुपये बन रहा है, एक लॉट में पाँच सौ। खेल खिलवाड़ में तो ये ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ है ना अपना, एक लॉट में हम लोगों का साढ़े चार पाँच सौ रुपये बन रहा है यहाँ पर, क्या बुरा है। निकल जाओ आप, पिन बार बन रही है, प्राइस नीचे चला जाएगा, गिर जाएगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, निकल जाओ। बेवकूफ़ लोग जब मार्केट से बाहर निकलेंगे तो जिनके पास पेशेंस है वो पैसा बनाएगा। नहीं निकलना है बाहर हमें। अभी तो हम लोग यहाँ पर थे, लॉस में थे ना, अब तो प्राइस ऊपर है, अब तो <laughs> और नहीं निकलेंगे, होल्ड करेंगे इसको हम साथ में। शुरुआत करो बिल्कुल ज़ीरो के साथ में, प्राइस एक्शन को समझो, मनी मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट को समझो, स्टॉक्स को पहले ट्रेड करो, स्टॉक्स को समझो, उसके अंदर प्रॉफिटेबल बनो, आफ्टर दैट ऑप्शंस में जाओ और ऑप्शंस के अंदर काम करो, आपको बेनिफिट मिलेगा। अभी करीब काफ़ी दिन पहले हमने एक वीडियो अपलोड किया था जिग जैग पैटर्न। हम उस जिग जैग पैटर्न के मेथड को आप लोगों के साथ फिर से शेयर करेंगे। उस वीडियो को देखना है, पुराना वीडियो है, हो सकता है आप लोगों में से कई लोगों ने उसको ना देखा हो। उसके ऊपर हम जिग जैग पैटर्न भी बना रहे हैं, जिग जैग पैटर्न के ऊपर हमें ट्रेड एग्जीक्यूशन किस तरह से करना है, ये भी सारी चीज़ें हम उसके अंदर बता रहे हैं। तो ये सब कुछ आपको आज के इस वीडियो में समझने को, सीखने को मिलेगा, इसको देखिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी फिर से देखिए मार्केट नीचे की तरफ होते होते कितने लोगों को यहाँ पर बेवकूफ़ बना करके इसने शॉर्ट सेलिंग करवाई होगी, लेकिन नहीं है, अपना फिक्स है, हम वेट करेंगे इसके अंदर। वापस देखिए प्राइस उसी जगह पर पहुँच गया ना जहाँ से नीचे की तरफ गिरा था, फिर से प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है। अभी कितना है ये देखिए, ढाई सौ रुपये के तीन, ढाई सौ, ढाई सौ रुपये के प्रॉफिट में फिर से हम लोग आगे दो सौ चल रहा है, होल्ड करेंगे।
जिग जैग पैटर्न का जो वीडियो है ना, उसको बहुत आराम से ध्यान से देखना। कोई भी अगर कोई भी अगर डाउट रहता है तो फिर हमें क्वेश्चन कर देना कमेंट बॉक्स में, उसका हम रिप्लाई करेंगे आपको। लेकिन उस चीज़ को समझने की कोशिश करना अच्छे से। क्यों? क्योंकि जब लाइव मार्केट में आप उसका यूज़ करो तो कोई कन्फ्यूज़न ना रहे, और लाइव मार्केट में उसका यूज़ करो आपको बेनिफिट्स मिलेंगे। उस नो डाउट बहुत लोग उसमें प्रॉफिट करते हैं, लेकिन हमारा देने के पीछे का पर्पस है, हमारा जो मकसद है वो ये नहीं होता कि आप बड़े सेगमेंट में जाकर के हैवी क्वांटिटी के साथ में काम करो। कम कम क्वांटिटी के साथ में काम करके पहला जो अपना स्टेप होगा वो है प्रॉफिटेबल बनना। सबसे पहले प्रॉफिटेबल बनो, उसके बाद में फिर सेगमेंट्स को चेंज करो। प्रॉफिटेबल बनना है जहाँ पर आपकी क्वांटिटी आपके हाथ में हो, मतलब कि इक्विटीज़ दो, चार, पाँच, दस, बीस, पचास, सौ, एक हज़ार, जितनी क्वांटिटी सब आपके हाथ में है। प्रॉफिटेबल हो प्रॉफिटेबल हो गए, अब दूसरे सेगमेंट में जाकर के काम करो, लेकिन उससे पहले इसको मत छुओ। देख रहे हैं ना मार्केट किस तरह से हम लोगों को घुमाती है। जब से हमने एंट्री ली है कितनी बार इसने ट्रैप किया हम लोगों को। प्राइस पहले नीचे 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 आता रहा, नीचे आते सीधे ऊपर की तरफ भाग गया। फिर से देखिए प्राइस हमारा, प्राइस ने देखिए क्या किया, volume को तो हम लोग ऑफ कर देते हैं। पहले प्राइस आपका नीचे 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 की तरफ आया और फिर ये ऊपर की तरफ जाने लगा। फिर आपको याद होगा कितनी बड़ी रेड कैंडल बनी थी, नीचे की तरफ मार्केट आई थी, बैठे रहे, हम नहीं हिले। फिर से देखिए मार्केट ने एक इनसाइड बार बनाई है ना, इसके बाद में प्राइस ऊपर की तरफ जाने लगा, फिर से कितनी स्पीड से नीचे की तरफ गिरा था। फिर से प्राइस ऊपर की तरफ जा गया, फिर एक हाई लगाया और वापस से देखिए गिरा। मतलब जाना ऊपर ही है, लेकिन कितनी बुरी तरह से हम लोगों को ट्रैप करके फिर ऊपर की तरफ जाती है। अगर एक सही जगह पर एंट्री नहीं ली है ना, तो आप 20 बार एंट्री लोगे, 20 बार एग्जिट मारोगे, 20 बार एंट्री लोगे, 20 बार एग्जिट मारोगे। एक सही जगह पर एक एंट्री ही काफ़ी होती है, 20 एंट्री की ज़रूरत ही नहीं। जा रही है मार्केट ऊपर, मज़े लीजिए इसके। कितना है, पाँच साढ़े पाँच सौ का चल रहा है प्रॉफिट, सही है। पिछली बार जितना हुआ था इस बार उससे बड़ी बिक बनी, लो ब्रेक हो गया। अब अगर मार्केट हमें लॉस पे भी निकाल देगी ना, हम खुशी खुशी निकल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हमें पता है जिस सिस्टम के अकॉर्डिंग हम काम कर रहे हैं उसने अपना काम कर दिया। अब हम चाहें तो यहाँ पर अपने प्रॉफिट्स बुक भी कर सकते हैं। तीन बजकर दस मिनट की कैंडल बन रही है ये। अब इसके बाद में नेक्स्ट कैंडल में हमको यहाँ से एग्जिट ही मिलेगी। उसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, कितना चल रहा है प्रॉफिट, पाँच फिफ्टी सेवन रुपीज़ का चल रहा है, लीजिए फोर फिफ्टी नाइन रुपीज़ कर दो ना एग्जिट। एक लॉट में इतना प्रॉफिट मिल रहा है, कम मिल रहा है ये, काफ़ी है। अगर हम चाहते तो साढ़े पाँच छः सौ रुपये का एक लॉट में जो हमें प्रॉफिट हो रहा था हम लेकर के निकल जाते। अभी अगर ये ट्रेड हमें लॉस भी दे देगा ना तो ठीक है, हम ले लेंगे, क्योंकि वीडियो बनाने का जो पर्पस है वो पूरा हुआ। अब देखिए छः साढ़े छः सौ रुपये का प्रॉफिट दिखा रहा है, हम चाहें तो यहाँ से एग्जिट भी कर सकते हैं, लेकिन प्रॉफिट करना इस ट्रेड का हमारा पर्पस है ही नहीं। जो चीज़ें अभी हमने एक्सप्लेन की हैं आप लोगों को, उस एक्सप्लेनेशन के लिए ही सिर्फ हमने ये वीडियो और ये छोटा सा ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था। तो I hope कि समझ में आया होगा, है ना, जो वीडियो बनाने का जो अपना पर्पस है ये पूरा हुआ होगा। कोई हड़बड़ी नहीं, किसी चीज़ की कोई जल्दबाजी नहीं, मार्केट कहीं नहीं जा रही है, मार्केट यहीं थी, यहीं है और यहीं रहेगी।
आपको एग्जीक्यूशन करना है तो कुछ नहीं, माउस के एक क्लिक में आपको ऑर्डर मिल जाएंगे, चाहे दस लॉट चाहिए आपको, चाहे हज़ार लॉट चाहिए, सारे लॉट्स मिलेंगे। लेकिन उन लॉट्स को हैंडल करने के लिए सबसे पहले अपने अंदर मेंटल स्टेमिना लेकर के, ये स्कैल्पर्स वाला जो एटीट्यूड है, जब तक ये रहेगा अंदर आप प्रॉफिट नहीं कर पाओ। होल्ड करो, पेशेंस चाहिए उसके लिए, स्ट्रांगनेस चाहिए मेंटल लेवल पर। बताइए अभी तक चल रही है मार्केट, पोजीशन बुक में ऐसा नहीं कि हम लोगों को निकाल दिया हो, अभी भी चल रही है। देखिए साढ़े चार सौ, साढ़े सात सौ का चल रहा है प्रॉफिट। चार्ट देखते हैं, चार्ट देखने में ज़्यादा मज़ा आता है। तो जो भी चीज़ें हमने बताई हैं अभी उसको बस ध्यान में रखो, और जो वीडियो जिग जैग वाला है उसको समझो, और जो चीज़ हम बार बार बोल रहे हैं ना, शुरुआत से शुरू करो। जो भी चीज़ अभी तक आपको लग रहा है कि यार इस वजह से हमें लॉस हो रहा था या इस वजह से हम आगे नहीं बढ़ पा रहे ना, उसको पीछे छोड़ दो। मार्केट क्लोज होने वाली है, बैठो, सोचो, लिखो, ऐसी कौन सी चीज़ें अभी तक हम लोगों ने की हैं जिनकी वजह से हम लोगों को लॉसेज हुए हैं, उनकी अपनी रूल बुक बनाओ, गाइड बनाओ, कम क्वांटिटी के साथ में फिर से काम करो, है ना। महीने, दो महीने, तीन महीने, चार महीने अपने आप को दो, समझो क्या गलतियां हम लोगों ने की हैं, क्या खामियां अपने अंदर, क्या अच्छाइयाँ, उनको नोट करो। जैसे फिर हम अगर हम लोग इस तरह से काम करेंगे तो इस अप्रोच के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे, वो सस्टेनेबिलिटी होगी। अदरवाइज़ चार दिन आप प्रॉफिट में हो, फ्राइडे का जो ट्रेड या थर्सडे का जो ट्रेड पड़ा लॉस में, सारा वॉश आउट। पूरे महीने हम लोगों ने काम किया, लेकिन महीने के लास्ट दो या तीन दिन सारा प्रॉफिट लेकर के चले गए, यही होगा। तो इसलिए एक प्रोफेशनलिज्म ज़रूरी है। अभी जो जिग जैग वाला हम वीडियो आपको बोलें वो तो छोटी सी चीज़ है, उसको आप देखोगे ना बहुत आपकी हेल्प कर जाएगी। उसी तरह से कई सारे कॉन्सेप्ट्स, कई मेथड्स हमने बताए प्राइस को रीड करने के, उनको पढ़ो, देखो, समझो। I am damn sure कि आपको बहुत उससे benefit, benefit in the sense कि बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी उससे, और आप ही इस मार्केट से पैसा बनाओगे। लेकिन पहले उस स्तर पर अपने आप को मजबूत कर लो। डरना नहीं है, घबराना नहीं है, कोई भी परेशान होने वाली बात नहीं है इसमें। बस फोकस के साथ काम करो। और ये जितना भी इधर उधर चल रहा है पी एन एल को लेकर के एक दूसरे को उठाया है कि ये सही नहीं है वो सही, उसको छोड़ दो। जब सबसे पहली बार एक ट्रेडर, वॉइस ट्रेडर करके एक YouTube चैनल, अभी तो काफ़ी दिन से हमने देखा नहीं है, वॉइस ट्रेडर थे जिन्होंने सबसे पहली बार वो एक्सपोज वाला जो ड्रामा है ना, हमें शायद नहीं याद है कि उससे पहले किसी ने ये सब किया हो। तो वहाँ से गेम शुरू हुआ। तभी हम और शिवजी आपस में बात किया करते थे, तो यही बात होती थी कि अब ये देखिए पी एन एल वाला जो गेम शुरू हुआ है ना, अब लोग इसका भी फ़ायदा उठा ले जाएंगे। अब जो ट्रेडर नहीं भी है वो भी क्या करेगा ना अपना पी एन एल, अब वो पी एन एल कैसे क्या एडिट हो रहा है वो तो उसके ऊपर डिस्कस करने की ज़रूरत है नहीं वैसे। तो जिसको देखो वो एडिट कर रहा है, रंग इधर उधर वो सब करके लीजिए, सब प्रॉफिटेबल हो रहे हैं। तो लोगों ने कहा कि अपने पी एन एल दिखाओ। अब पी एन एल भी फेक है, आप क्या बिलीव करोगे? अब ये वेरीफाइड पी एन एल चला है कि वेरीफाइड पी एन एल, इसमें भी देखिए कुछ ना कुछ हो जाएगा आगे चल के। तो देखते हैं क्या होता है। फिलहाल इन सारी चीज़ों से दूर हट करके जो भी चीज़ें हम आपको बोल रहे हैं ना उसके ऊपर प्रैक्टिस करो। हमारी किसी भी बात को मत मानो, उसके ऊपर जाओ मार्केट में बस प्रैक्टिस करो, सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी। और इन सब चक्करों में पड़ो नहीं कि इधर का वीडियो सिर्फ टाइम ही वेस्ट होता है, इससे किसी को कुछ होता नहीं है। उधर उनके व्यूज़ आ जाए, वो उनकी व्यूज़ आ जाए, वो उनकी बुराई कर रहा है, वो उनकी बुराई कर रहा है। सब लोग बस कुल मिला करके अपने व्यूज़ के लिए काम करते हैं, जो सोशल मीडिया का सिद्धांत है अपना, है ना। तो इनसे सबसे मतलब नहीं होना चाहिए क्योंकि आप एक प्रोफेशनल हो।
अपने काम से काम रखो, फालतू चीज़ों में दिमाग मत लगाओ। अभी हम निकले नहीं हैं यहाँ से बाहर, एक बार इसको फिर से रिफ्रेश कर लेते हैं। कितना है, हमें लग रहा है पाँच साढ़े पाँच सौ की तरफ आना चाहिए प्रॉफिट। फोर्टी थ्री, छः सौ चल रहा है करीब, पचास पॉइंट। अभी कितने चल रहे हैं, चालीस पॉइंट चल रहे हैं। ठीक है, चालीस पॉइंट काफ़ी होते हैं। अब यही गवर्नमेंट है, देखिए पहले पच्चीस लॉट होते थे, आराम से लोग काम करते थे, अभी उसको पंद्रह कर दिया है। पहले आदमी एक लॉट में काम कर लेता था, अभी जो एक में कर रहा कर रहा होगा वो सोचता है यार चलो दो लॉट में काम करें, दो लॉट में काम करेगा तो पाँच क्वांटिटी उसकी बढ़ जाएंगे। इससे क्या होगा ना, उसको टैक्स फिर ज़्यादा देना पड़ेगा, फ़ायदा किसका, गवर्नमेंट का हो रहा है। ये सब ड्रामे है, इनका हम लोग क्या ही करेंगे। लॉट साइज़ को कम कर देना, और लॉजिक इतने बड़े बड़े देते हैं, ऐसा लगता है कि सिर्फ ट्रेडर के लिए ही ये लोग सोच रहे हैं कि सारा काम ये लोग ट्रेडर के हित के लिए कर रहे हैं। सिर्फ बातें होती हैं बड़ी बड़ी, लेकिन धरातल पर देखो या रियलिटी में आकर के देखो तो स्टॉक्स के अंदर जो आदमी काम कर रहा था शायद इतना लॉस नहीं करता था जितना ये ऑप्शन ट्रेडिंग ने लोगों को करवा रखा है। स्टॉक्स में बेचारा काम करता था, ठीक ठाक काम करके लेकर के निकल जाता था। हम किसी भी स्टॉक को ट्रेड करेंगे वो ज़ीरो तो नहीं होगा ना। ऑप्शन में क्या है, स्टॉक से ज़्यादा ये वोलेटाइल रहते हैं, लोगों को लगता है कि बड़ा प्रॉफिट हो रहा है, सारी लीवरेज वगैरह वहाँ से हटा ली गई। फिर ये लोग ऑप्शन में आए, देखे कि निफ्टी बैंक निफ्टी तो कम पड़ रहा है, तो और सेगमेंट लेकर के आए, फिर निफ्टी ले आए, फिर ये ले आए, फिर वो ले आए। चार चार एक्सपायरी पूरे वीक में हो रही है। आदमी एक्सपायरी में चला जा रहा है, वो एक्सपायरी में ट्रेड करे या फिर वो पढ़ेगा लिखेगा क्या करेगा। खुद भी बेचारा इतना समझदार है नहीं, उसको जो लोग जैसा जो समझा देते हैं उसके लिए तो बस वही अच्छा है। कोई तीन तीस पढ़ा रहा है तो कोई सेवन एम ए पढ़ा रहा है, तो ये वो सही चीज़ क्या है आपको बहुत कम देखने को मिलेगी। आपको मालूम है हिंदी में स्टॉक मार्केट के अंदर कोई बुक है ही नहीं। अगर हिंदी में आपको कोई स्टॉक मार्केट की बुक मिल रही ना तो वो कहीं ना कहीं से ये कंटेंट ले लिया, वो कंटेंट ले लिया, कॉपी पेस्ट वाला मटेरियल है। और अगर कोई लिख भी रहा है तो बहुत सतही चीज़ें, बहुत मतलब ऊपरी सतह की चीज़ें आपको मिलेंगी वहाँ पर, कोई अच्छी नॉलेज नहीं मिलेगी। तो अगर स्टॉक मार्केट की अच्छी बुक्स मिली तो वो मिलेंगी इंग्लिश में ही। अब इंग्लिश तो लोगों को आने नहीं क्योंकि उतना ज़्यादा तो कुछ लोग पढ़ लेते हैं, रीडिंग में है कंफर्टेबल, कुछ लोग नहीं समझ में आता है। अब हम भी, हमारी भी इंग्लिश इतनी फ्लुएंट नहीं है, दो बार तीन बार गूगल ट्रांसलेटर को ऑन करके तब बुक पढ़ते हैं तो समझ में आती है। लेकिन इतनी मेहनत सब लोग थोड़ी ना, कोई बहुत कम ही लोग हैं जो कोई बुक पढ़ने के लिए इतनी मेहनत करेगा, है ना। उसको तो शॉर्टकट ही चाहिए, तो उसको नॉलेज कहाँ से मिलेगी। खुद भी वो उस तरफ अपने कदम नहीं बढ़ा रहे और बाकी मार्केट आप जान ही रहे हो कि मार्केट में लोग किस साइड में धक्का देने की कोशिश करते हैं। तो सही नॉलेज का मिलना बड़ा मुश्किल है आज के टाइम में, वो भी स्टॉक मार्केट में आ जाओ तो तो भगवान ही मालिक है। ट्वेंटी ये ज़ीरो थोड़ी ना कर, ज़ीरो तो नहीं कर देगा आज। <laughs> हम लोगों ने शॉर्ट मारा तो अब ये ज़ीरो ही हो जाएगा। देखिए प्राइस बिल्कुल वहीं से डिप लगा करके सीधे ऊपर की तरफ जा रहा है। ये पावर होती देखिए वॉल्यूम्स रीडिंग, हमने क्या किया, ये सारी कैंडल बनी थोड़ी ना थी, ये अपनी एक्सपेक्टेशन थी कि मार्केट ऐसा कर सकती है और यहाँ से इसको नीचे नहीं जाना चाहिए। मार्केट रिएक्ट कर रही है, बिल्कुल उसी तरह से रिएक्ट कर रही है। चौवालीस हज़ार का लेवल बिल्कुल देखिए पास में है, चवालीस, ये चालीस हज़ार सत्ताईस, हाँ चौवालीस हज़ार का लेवल ये ब्रेक करके आ रहा है। नेक्स्ट रेजिस्टेंस चौवालीस हज़ार पचास है। कितना चल रहा है प्रॉफिट, ये लीजिए नाइन हंड्रेड प्रॉफिट एक लॉट। <laughs> अच्छा है, आप करो, आपको क्या करना है आता है। अब यहाँ पर आपको सिर्फ लॉट से तो बढ़ा देना है, दो लॉट बढ़ा दो डबल हो जाएगा प्रॉफिट, तीन लॉट बढ़ा दो ट्रिपल हो जाएगा प्रॉफिट, है ना। लेकिन ये सब करना मत। ऑप्शन ट्रेडिंग हम कर रहे हैं ना, हम बिल्कुल नहीं कह रहे आपसे कि आप ऑप्शन ट्रेडिंग करो, इसकी जो रियलिटी है ना वो हम समझा रहे हैं। ज़्यादातर लोग लॉस में हैं, बेचारे प्रॉफिटेबल नहीं है, फिर भी ऑप्शन। अगर किसी बड़े ट्रेडर से आप पूछोगे, किसी अच्छे नॉलेजेबल इंसान से पूछोगे जो कि ट्रेडिंग कर रहा होगा ना, तो आपको यही सलाह देगा कि पहले बेटा प्रॉफिटेबल बन जाओ, उसके बाद में फिर ऑप्शन ट्रेडिंग करना। आप प्रॉफिटेबल नहीं ऑप्शन ट्रेडिंग करो, पहले से ही लॉस में ऑप्शन में आओगे फिर लॉस करोगे, क्या ही मतलब बनता है उसका। तो बिल्कुल भी हमारे ये मतलब नहीं कि आप ऑप्शन सेलिंग करो, ऑप्शन बाइंग करो, ऑप्शन ट्रेडिंग करो, बिल्कुल नहीं, कुछ मत करो। यहाँ आना है ना, इससे पहले हमारी बहुत सालों का एक्सपीरियंस है स्टॉक्स को लेकर के, उसको पढ़ो, उसको समझो, वहाँ रिस्क कम है, फोकस करने के लिए एरिया ज़्यादा है। यहाँ क्या है, निफ्टी का चार्ट है, बैंक निफ्टी का चार्ट है, दो ही चार्ट है, क्या कितना ही पढ़ लोगे आप। स्टॉक्स में ये हम लोगों को छूट मिल जा रही है कि अगर आज टाटा स्टील लेवल पर नहीं है तो हमारा एशियन पेंट लेवल पर है, हिंदुस्तान यूनिलीवर अगर हमारे लेवल पर नहीं है तो जिंदल स्टील लेवल पर है। ढाई सौ स्टॉक के वेरिएशंस मिल जाते हैं हम लोगों को, price action, type of price action मिल जाएंगे। कोई स्टॉक अपने वीकली हाई वीकली लो पर ट्रेड कर रहा है, कोई स्टॉक अपने आवरली हाई आवरली लो पर ट्रेड कर रहा है। आपको जिस लेवल पर ट्रेड करना है ट्रेड एग्जीक्यूशन कर दो, बुलिश बेरिश कॉन्टिन्यूशन पर करना है, एस सी एफ पर करना है, वी एस ए पर करना है, जिस भी फॉर्मेशन पर ट्रेड करनी है, ढाई सौ वेरिएंट्स मिलेंगे हम लोगों को, ट्रेड करिए, एक नहीं तो दूसरा तो मिल ही जाएगा ना। ये देखिए, लेकिन जब डेरिवेटिव्स में आओगे तो आपको दो ही चार्ट मिलेंगे, क्या प्रैक्टिस करोगे आप उसके अंदर? एक ही चार्ट में आप अम्ब्रेला बना लोगे, आप सिमेट्रिकल ट्रायंगल बना लोगे, आप असेंडिंग ट्रायंगल बना लोगे, आप हेड एंड शोल्डर बना लोगे, आप उसमें three crown shooting star evening star three soldier फलाने ढिमकाने सब देख लोगे, और काम कुछ नहीं करेगा। निकलने को तो हम लोग छः साढ़े छः सौ रुपये का जब प्रॉफिट दिखा रहा था हम तभी निकल सकते थे, लेकिन निकलना नहीं, उसको होल्ड ही करेंगे। अब हमें लग रहा है कि ज़ीरो ना हो जाएगी निकलने से पहले पहले, नहीं, उससे पहले हमें एग्जिट मिल जाएगी यहाँ से। फिलहाल अब यहाँ से एग्जिट हो चुके हैं, कितना है, ग्यारह ग्यारह सौ रुपये कुछ का प्रॉफिट है, ग्यारह सौ का है। ठीक है, फिर तो आज के वीडियो यहाँ पर ख़त्म करते हैं। ये जिस तरह से हम लोगों ने एनालिसिस की थी, मार्केट ने एक डिप से लेकर के नेक्स्ट हाई तक मूवमेंट दिखा दिए, जितने की उम्मीद नहीं भी थी। पचास रुपये का सिर्फ एक कैंडल बन गई, एक मूवमेंट हो गया। ये वाला वीडियो हम लोग यहीं पर क्लोज करते हैं और अब आप लोग जिग जैग पैटर्न वाला video. Hello and welcome to the channel traders. आज हमने ब्रिटानिया और टीसीएस को ट्रेड किया था। इसके पीछे के logic, higher and lower time frame की एनालिसिस, क्यों हमने ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले आप लोगों को अपने ग्रुप पर शेयर कर दिया था। सारी चीज़ें वन बाय वन डिस्कशन करेंगे। एंड सेकंड पार्ट होगा हमारा आज के लिए कि एक पैटर्न है, एक पैटर्न है जो कि पैटर्न हमें आपको समझाना है। ओके, सो टीसीएस को देख लेते हैं एक मिनट। सो टीसीएस को देखिए हमने ट्रेड किया था, अभी इसके अंदर हमें बीच में ही निकलना पड़ गया बिकॉज हमारे टारगेट से बहुत पहले, देखिए काफ़ी नीचे आ चुका है, टारगेट से काफ़ी पहले ही हमको निकलना पड़ गया था। सो सेक्टर्स के ऊपर देखेंगे चल के भी आगे की वीडियो में। और दूसरा स्टॉक है हमारा ये ब्रिटानिया का। सो ब्रिटानिया और टीसीएस इन दोनों को ही ट्रेड किया था। ब्रिटानिया को भी लगभग 200 क्वांटिटीज़ के साथ टीसीएस को ट्रेड किया था और ब्रिटानिया को जो ट्रेड किया था उन्होंने 250 क्वांटिटीज़ के साथ लगभग ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। इसका दिन आज का काफ़ी अच्छा था ट्रेड एग्जीक्यूशन के अकॉर्डिंग। साइडवेज मार्केट थी, फिर भी हमको हमारे टारगेट्स लगभग अचीव हुए। एक बार हम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं और ओवरऑल अगर हम देखते हैं परफेक्ट, ठीक है। सो ओवरऑल देखें तो एक सेटिस्फाइड ट्रेड था हमारा ये आज का। आगे चल के हम वन बाय वन सभी ट्रेड्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे और टीसीएस को भी देखेंगे और ब्रिटानिया को भी देखेंगे। एक बार अपनी पोजीशन बुक हम लोग देख लेते हैं। सो आज का जो टोटल प्रॉफिट है हमारा फोर्टीन थाउजेंड प्लस का प्रॉफिट है। टीसीएस में हम लोग टू थाउजेंड क्वान्टिटीज़, टू थाउजेंड के प्रॉफिट में ही निकल गए थे, जो अच्छा प्रॉफिट हमको हुआ है ब्रिटानिया के अंदर हुआ है। सो परफेक्ट, एक बार इसको फिर से। सो ओवरऑल प्रॉफिट फोर्टीन थाउजेंड का प्रॉफिट है। फ्राइडे का दिन है, पूरा वीक हम वीकेंड है इसको एंजॉय करेंगे। एंड वन बाय वन चलिए एक बार हम अपने स्टॉक्स के ऊपर चलते हैं, चार्ट्स के ऊपर उसका डिस्कशन करते हैं और आगे चल करके हम लोग डिस्कशन करेंगे अपना अ, एक कॉन्सेप्ट है आपको समझाना है TCS and Britannia. So Britannia को देखते हैं। ब्रिटानिया में आज एक ख़ास चीज़ हुई थी, ख़ास चीज़ इन द सेंस कि प्राइस हाइज और लोस के अकॉर्डिंग हमने आज इसको ट्रेड किया था। आगे का जो कॉन्सेप्ट्स हैं, जिस कॉन्सेप्ट को हम समझाने की, डिस्कशन करने की, शेयर करने की बात कर रहे हैं, काफ़ी ईजी है, ईजी टू यूज़ है। अगर हम इसको परफेक्टली अपने ट्रेडिंग सेटअप में इन्वॉल्व कर लेते हैं, उसको प्लस कर लेते हैं, तो हमारा ट्रेडिंग का जो सिस्टम है ये और भी ज़्यादा मजबूत हो सकता है। सो पूरी तरह से मेरी कोशिश रहती है कि जब हम ट्रेड करते हैं तो उसका क्या एक्सपीरियंस होता है, ये पूरा का पूरा एक्सपीरियंस हम आपके साथ शेयर करें। किस तरह से आपकी ट्रेडिंग को और आसान किया जा सकता है, ये मेरा प्रयास रहता है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है सो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, बिकॉज ये सारी चीज़ें जो कि हम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दे रहे हैं, एक भी पैसा हम इस चीज़ का आपसे नहीं ले रहे हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत सारी चीज़ें हम फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं आपको। सो इतना हमारा हक बनता है कि हम आपसे एक लाइक की उम्मीद कर सकते हैं। <laughs> सो अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, जिससे कि हमें भी थोड़ा सा अप्रिसिएशन मिलता है आप लोगों की तरफ से, ताकि हम अगली वीडियो में और भी ज़्यादा मेहनत कर सकें। ओके, सो आगे बढ़ते हैं। ब्रिटानिया में देखिए क्या हुआ था, higher time frame and lower time frame दोनों को ही एक बार हम देखेंगे। जैसे कि प्रीवियस यहाँ पर कहीं हमने ब्रिटानिया को भी ट्रेड किया था, उसके अप साइड में ब्रिटानिया को दो तीन बार हमने ट्रेड किया है, जब भी हमको अपॉर्चुनिटी मिली, अच्छा मोमेंटम भी देता है ब्रिटानिया। सो ये कुछ एक रेजिस्टेंस पॉइंट्स थे, ये वाले पॉइंट्स। एक्चुअली ग्रीन वाली ये जो कैंडल हमारी बनी है, प्राइस में क्या होना चाहिए था, इस ग्रीन वाली कैंडल के थ्रू प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया था। परफेक्ट, इस चीज़ को थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। इस ग्रीन वाली कैंडल के थ्रू प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया और प्राइस ने डाउन साइड की तरफ एक रेंज ड्रॉ की थी अपनी। सो, इस रेंज के अकॉर्डिंग प्राइस को जो कि लगातार नीचे की तरफ गिरता चला जा रहा था, यहाँ से ये अप साइड की तरफ चला गया। और इसके बाद से क्या किया, अगर मार्केट को अप साइड की तरफ जाना है तो अपनी इन्हीं रेंजेस को ब्रेक करके प्राइस अप साइड की तरफ जा सकता है ना, क्योंकि यहाँ पर जो बायर्स इन्वॉल्व हुए हैं ब्रिटानिया के अंदर उनमें वॉल्यूम्स काफ़ी ज़्यादा था। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स काफ़ी ज़्यादा था। प्रीवियस जितनी भी हमारे सेलर्स की वॉल्यूम्स थी, बेयरिश वॉल्यूम्स जितनी भी थी, उनका सभी ब्रेकआउट हुआ था, उन सभी वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट हुआ था। यहाँ से क्या उम्मीद हम लगा सकते थे कि प्राइस यहाँ से अप साइड की तरफ जा सकता है अगर इन रेंजेस को प्राइस अप साइड की तरफ ब्रेक कर ब्रेक कर देता है। बट प्राइस ने बिल्कुल भी ब्रेकआउट नहीं किया। इस ग्रीन वाली कैंडल ने जब फॉर्मेशन अपनी बनाई थी सिक्स अक्टूबर को, उसके बाद से सेवन्थ अक्टूबर से प्राइसेस ने रेजिस्टेंस ब्रेक करने बंद कर दिए पूरी तरह से। हम यहाँ पर देखेंगे सेवन्थ अक्टूबर को चलिए और सेवन्थ अक्टूबर को काफ़ी आराम से ध्यान से सुनिएगा इस चीज़ को। सेवन्थ अक्टूबर को प्राइस ने अपने रेजिस्टेंस ब्रेक करने बंद कर दिए थे, यानी कि ये लगातार मार्केट डाउन साइड की तरफ गिरी थी। ओके, सेवन्थ अक्टूबर देखिए नाइन फिफ्टीन की कैंडल, नाइन फिफ्टीन के बाद से एक भी रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं हुआ है। यहां से देखिए एक भी रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं हुआ और प्राइस ने सीधे डाउन साइड की तरफ आ गया। प्राइस सीधे डाउन साइड की तरफ आया, एक हाई लगाया, उसके बाद में सीधे अपना लो ब्रेक कर दिया। तो क्या सिंपली हमें देखने से लग रहा है कि सेवन्थ को मार्केट ने एक बेयरिश कैंडल फॉर्म की थी, यानी कि अपने सपोर्ट्स ब्रेक किए, तो रेजिस्टेंस पूरी तरह से प्रोटेक्ट कर ले गई थी मार्केट। उसके बाद भी देखिए डाउन साइड की तरफ ही मार्केट आई, अपने रेजिस्टेंस को इसने पूरी तरह से प्रोटेक्ट किया है। सिंपल सी चीज़ है। अब हम जाते हैं हायर टाइम फ्रेम पर। यहाँ एक बार इसको हम कैंडल स्टिक में एक बार समझने की कोशिश करते हैं ड्राइंग्स में। एक ग्रीन कैंडल है। अब इस ग्रीन कैंडल के लो पर देखिए एक रेड कैंडल फॉर्म होती है। ओके, अब इस रेड कैंडल से क्या होता है कि मार्केट ये वाली जो रेड कैंडल फॉर्म हो रही है, यहाँ पर एक भी रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं हुए, यानी कि मार्केट ने अपने स्विंग्स को ब्रेक नहीं किया। अगेन क्या होता है कि अगर मार्केट को ये डाउन मोमेंटम कंटिन्यू करना है, जो कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हुआ था, डाउन मोमेंटम कंटिन्यू करना है, तो मार्केट क्या करेगी, फिर से कल यानी कि इस दिन जितने भी प्राइस एक्शंस हुए हैं उन्हीं को फॉलो कर सकती है आगे की तरफ। सो, आज मार्केट ने क्या किया कि ये सीधे डाउन साइड की तरफ गिरने लग गई और अपर रेंज में एक रेजिस्टेंस पॉइंट जो कि हायर टाइम फ्रेम पर हमने ड्रॉ करके रखा था, मार्केट एग्जैक्ट उसी पॉइंट से डाउन साइड की तरफ गिर गई। ये रेजिस्टेंस पॉइंट हमने मॉर्निंग में ही आपको शेयर कर दिया था TELEGRAM CHANNEL पर।
वहीं से मार्केट डाउन साइड की तरफ आई है और हमने जो अपनी एंट्री ली है, एग्जैक्ट कोशिश की है कि प्राइजेस में जहां से रिजेक्शंस स्टार्ट हुए हैं हम वहां से अपनी एंट्री करें। स्टॉप लॉस छोटा आएगा और टारगेट्स हमको बड़े मिल जाएंगे। सो ब्रिटानिया में अगर आप लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के देखोगे तो यहाँ पर सात को क्या हुआ है कि मार्केट अपने लोज लगाए हैं। यहाँ पर देखिए 325 तक काफ़ी ज़्यादा मार्केट हमने लोज लगाए थे और उसके बाद एक रेजिस्टेंस पर मार्केट रुक गई थी। अब अगर हम ये रेजिस्टेंस मार्क कर देंगे, कैंडल्स में ज़्यादा कंफ्यूज मत होइएगा, अगर ये रेजिस्टेंस हम मार्क कर दें तो देखिए यहाँ पर इस रेंज को मार्केट बिल्कुल भी ब्रेक नहीं कर पा रही है और इसने आज भी इस रेंज को ब्रेक नहीं किया और कल जो मार्केट क्लोज हुई थी हमारे सेम रेजिस्टेंस पॉइंट पर क्लोज हुई थी। यहाँ पर देखिए, है ना। अब ये वाली जो रेंज है, ये वाला जो पॉइंट है, हमको अगर एक भी कंफर्मेशन अपनी इस रेंज के नीचे मिल जाती है प्राइस को शॉर्ट करने के लिए तो हम यहाँ पर शॉर्ट कर कर सकते हैं। सो देखिए प्राइस स्टार्ट होता है, स्टार्ट होने के बाद डाउन साइड की तरफ गिर गया और अप साइड की तरफ अब अगर इसको निकलना है तो अपने ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करके निकल जाएगी। बट यहाँ पर जो प्राइस एक्शंस बन रहे थे, वॉल्यूम्स के जो कंफर्मेशंस हमको मिले थे यहाँ पर लोअर टाइम फ्रेम्स पर, सो उन्होंने काफ़ी हमारी मदद की यहाँ पर एक ट्रेड एग्जीक्यूट करने में। बिकॉज देखिए कि प्राइस आपका अप साइड की तरफ तो जा रहा है, प्राइस आपका अप साइड की तरफ तो जा रहा है, बट वॉल्यूम्स गिर रही हैं, है ना। प्राइस आपका अप साइड की तरफ तो जा रहा है बट वॉल्यूम्स गिर रही हैं, सेलर्स कमज़ोर नजर आए हमको। सो इस वजह से हमने क्या किया, जस्ट स्विंग हाई, ये वाला जो हमारा प्रीवियस हाई था हमने इसके ऊपर अपना एसएल काउंट किया और यही हमारा कल का रेजिस्टेंस पॉइंट भी था। सो इन्हीं रेजिस्टेंस को देखते हुए हमने ब्रिटानिया को ट्रेड किया था और डाउन साइड की तरफ अब ये गिर तो काफ़ी गया है बट प्रीवियस डे में देखेंगे तो ये कुछ सपोर्ट पॉइंट्स हैं, प्रीवियस टू प्रीवियस डेज के ये अपने सपोर्ट पॉइंट है जहां पर हमने अपने टारगेट्स बुक करने की कोशिश की। हालांकि प्राइस गया उसके नीचे तक है, हम चाहते तो यहाँ पर भी बुक कर सकते थे बट हम बुक नहीं कर पाए। सडन एक मूव अप साइड की तरफ आ गया तो जैसे प्राइस इस रेंज से टकराई हम यहाँ से बाहर निकल गए। हम चाहते तो इसमें दो या तीन थ्री थाउजेंड रुपीज़ का हमारा प्रॉफिट और भी बन सकता था, वेट कर रहे थे बट ये जो सडन मूव आया ना तीन कैंडल्स का, सो ये लास्ट मूव था। अब इस, अब इसके बाद भी अगर हम बने रहते तो, अ, समझदारी नहीं होती है। सो ब्रिटानिया का ये ट्रेड और सिंपल ट्रेड था ना। सो ओवरऑल ब्रिटानिया के अंदर जो हमको प्रॉफिट, अ, आज के दिन हुआ था बारह हज़ार दो सौ रुपये के आसपास का प्रॉफिट लगभग लगभग हुआ था। तो ये ब्रिटानिया का ट्रेड था और टीसीएस को एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अंदर हमने मॉर्निंग में जो अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था बिल्कुल भी नहीं चला, बिल्कुल भी नहीं चला कि इन द सेंस, अ, मतलब ये है कि जो हमारे टारगेट्स इसके अंदर हमने लगा करके रखे थे वो टारगेट हमारे थे फोर थाउजेंड रुपीज़ के। रेजिस्टेंस, अ, अपने जो स्विंग्स को ब्रेक, अभी इन स्विंग्स के ऊपर ही डिस्कशन हम लोग करेंगे। हाँ, जो जिग जैग पैटर्न होता है, बी सी डी पैटर्न वगैरह जिसको बोलते हैं, वन टू थ्री पैटर्न भी बहुत लोग बोलते हैं, इलियट वेव्स बोलते हैं, वेव्स भी बोला जाता है इनको, इन्हीं के ऊपर डिस्कशन करेंगे आज का।
प्राइस देखिए अप साइड की तरफ गया और यहीं से ये ऊपर की तरफ जाने लगा। बस थ्री नाइन नाइन ज़ीरो इसके नीचे से ही प्राइस हमारा टर्न हो गया। हायर टाइम फ्रेम पर भी इसकी एक कैंडल थी, अगर उस कैंडल को हम देखेंगे तो सेम लेवल से प्राइस हमारा टर्न हो गया। बट इसके जो टारगेट्स हमें दे रखे थे वो फोर थाउजेंड रुपीज़ के थे, बिकॉज ये एक राउंड फिगर है, राउंड नंबर है। सो मेरी उम्मीद थी कि प्राइस यहाँ तक आएगा, बट बिल्कुल भी प्राइस यहाँ तक नहीं आया और सीधे गिर गया। <laughs> तो इसके अंदर जब ये इतना ज़्यादा गिर रहा था तो उस वक्त आईटी सेक्टर भी हमारा गिर रहा था, जिस वजह से हमने इसके अंदर चुपचाप टू थाउजेंड रुपीज़ बुक किया। और अगर बुक बुक नहीं भी करते तो अच्छी बात नहीं थी ये, बिकॉज हम ये देख रहे हैं कि आईटी सेक्टर भी गिर रहा है हमारा और निफ्टी के अंदर से भी हमें कंफर्मेशंस नहीं मिल रही हैं। सेम टाइम पर जब आप निफ्टी को देखोगे तो भी गिर रहे हैं। आप बारह बजे के आसपास निफ्टी का चार्ट देखिए, रिलायंस तो आज खूब ही चला है, निफ्टी सेम टाइम पर अगर हमें इंडेक्स से या निफ्टी से भी कुछ कंफर्मेशंस मिलती हैं तो एक अच्छा अपॉर्चुनिटी होती है ये प्राइस एक्शंस को समझ लेने की। देखिए बारह बजे से बारह बजे की जो कैंडल्स हैं उसके बाद प्राइस देखिए सीधे डाउन साइड की तरफ गिरने लग गया था। ये वाली कैंडल्स देखिए बिल्कुल इसने लोज लगाए थे। ये रेंजेस भी हम ड्रॉ करके आपको TELEGRAM CHANNEL पर शेयर कर देते हैं। आई थिंक इससे आपको कुछ ना कुछ हेल्प मिलती होगी। ओके, सो यहाँ से देखिए प्राइस जब डाउन साइड की तरफ गिरने लगा था, बस हमारा इंडिकेशन था कि हम यहाँ से बाहर निकल सकते हैं। सो टी सी एस से हम तुरंत एग्जिट हो गए और टी सी एस का जो अपना प्रॉफिट था वो टू थाउजेंड रुपीज़ का था। सो <laughs> यही अपना ओवरऑल आज का ट्रेड एनालिसिस थी। सो अपनी इस एनालिसिस को हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं और अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर की तरफ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है। आई थिंक आपको समझना चाहिए इसे। सो थैंक यू और आगे की तरफ बढ़ते हैं। मे बी वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, बट जब हम एक्सप्लेन करते हैं तो कोशिश करते हैं कि पॉइंट टू पॉइंट जितनी भी चीज़ हम मार्केट में एक्सपीरियंस करते हैं एक एक पॉइंट आपके साथ उसको शेयर करें बिल्कुल ईमानदारी के साथ। ओके, सो वीडियो इस वजह से थोड़ा सा लंबा हो जाता है, उसके लिए सॉरी। सो थैंक यू और आगे की तरफ बढ़ते हैं। देखिए ये जो कॉन्सेप्ट है इसको बहुत से टेक्निकल एनालिसिस की लैंग्वेज लैंग्वेज में काफ़ी सारे वर्ड दिए गए हैं, काफ़ी सारे, जैसे कि आप इसको एलियट वेव्स भी बोल सकते हो, वेव्स भी बोल सकते हो, आप इसको A B C D pattern बोल सकते हो, आप इसको वन टू थ्री पैटर्न बोल सकते हो। हम लोग जो इसको डिनोट करते हैं हम इसको जिगजैग पैटर्न भी बोल सक-, बोलते हैं। किस नाम से हम इसको डिनोट कर रहे हैं इंपॉर्टेंट नहीं है, वो कॉन्सेप्ट क्या है ये इंपॉर्टेंट है। ओके, तो नाम से कंफ्यूज मत होइएगा। एक्चुअली होता क्या है कि प्राइस किसी एक रेंज से जैसे डाउन साइड की तरफ गिर रही है या फिर अप साइड की तरफ जा रही है, किसी भी एक रेंज से, मान लीजिए प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिर, ओके, सो ये गिरा डाउन साइड की तरफ और यहीं से उठ करके अपर रेंज पकड़ी इसने, डाउन फिर ऊपर, डाउन साइड फिर up side, down side, up side, down up. So अब हमें देखना क्या होता है इसके अंदर, बेसिक चीज़ें हैं, बहुत बेसिक चीज़ें हैं। लाइक कि अगर हम देखें मार्केट में ये जो स्विंग्स लगाएं, मार्केट ने ये वाली जो स्विंग लगाए है ना, अब जैसे मार्केट डाउन साइड की तरफ गिर रही है हमारी, अब जिस रेंज से ये मार्केट उठ करके अप साइड की तरफ गई है, विदाउट रीज़न तो कुछ होगा नहीं, विदाउट रीज़न तो नहीं हो सकता। अब अगर मार्केट हमारी अप से डाउन साइड की तरफ गई है, यानी कि यहाँ पर कुछ ना कुछ सपोर्ट पॉइंट्स होंगे जिनकी मदद से प्राइस अप साइड की तरफ गया है, या फिर यहाँ से एक स्विंग लगा करके मार्केट जो डाउन साइड की तरफ आई है, बेवजह तो आई नहीं होगी, विदाउट, विदाउट रीज़न तो आई नहीं होगी। सो यहाँ पर इसको कहीं ना कहीं एक रिजेक्शन मिला या फिर रेजिस्टेंस पॉइंट्स थे जहाँ से इनको रिजेक्शंस मिला, जिसकी वजह से प्राइस डाउन साइड की तरफ गिर गया। हमें इन पॉइंट्स को, इन रेंजेस को पॉइंट आउट करना है, इन रेंजेस को ढूंढना है, और इसी को बोलते हैं जिग जैग पैटर्न या फिर A B C D pattern. इसकी खास बात क्या होती है कि आपको एक, अ, सपोर्ट या फिर एक रेजिस्टेंस लेवल ये प्रोवाइड करते हैं। अब इन सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस लेवल्स को आपको देखना होगा। हाई लगता है, low, highs, lows, high, low, high, lows, इस तरह से मार्केट आपकी मान लीजिए चल रही है। अब देखिए हमें करना क्या है कि जैसे हमने आपको बताया कि ये वाले जो पॉइंट्स हैं हमें इन पॉइंट्स को पॉइंट आउट कर लेना है। ये जितने भी आप डॉट्स देख रहे हैं ना, हमें इन्हें पॉइंट आउट कर लेना है। अब इनकी मदद से आप क्या करोगे कि जहां पर भी आपको एक्सपेक्टेड है उन रेंजेस को आप मार्क कर लो। लाइक ये वाली रेंज, यहाँ से हाई जो हमारा लगा मान लीजिए ये आपका एक हाई लगा है, हम इन हाइस को मार्क कर लेंगे। यहाँ से इन हाइस को मार्क कर लेंगे। इसमें वॉल्यूम्स के भी काफ़ी सारे कंफर्मेशंस होते हैं, वॉल्यूम्स की भी डिमांड हमें इन्फॉर्मेशंस में पड़ती है, बट वॉल्यूम्स को हम डिस्कशन, अ, यहाँ पर नहीं करेंगे बिकॉज समय की कुछ कमी होती, सो उसको ध्यान में रखते हुए ही हम आगे की तरफ बढ़ेंगे। अब देखिए जब हम अपने इन हाइस को मार्क करते हैं तो क्या होता है, ये पॉइंट्स हमको एक एक्सपेक्टेड रेजिस्टेंस या फिर एक एक्सपेक्टेड सपोर्ट पॉइंट प्रोवाइड करते हैं। ये वाले पॉइंट्स, ये वाले पॉइंट्स अभी इनको चलेंगे और चार्ट्स के ऊपर बहुत अच्छी तरह से समझेंगे। ओके, ये वाले पॉइंट मार्केट इतने क्लियर कट वे में नहीं चलेगी, बट अगर आप जिगजैग पैटर्न्स को सीख लेते हो तो क्या है कि जब आप इन जिगजैग्स को ड्रॉ करोगे तो मार्केट आपको इतनी ही क्लियर कट नज़र आएगी और जितनी इजी आपको मार्केट लगेगी, जितना स-, जितनी साफ सुथरा आपका चार्ट होगा, जितना क्लियर आपका चार्ट होगा, उतना ही ईजी ट्रेड आपके लिए बनेगा और उतना ही ईजी ट्रेड आप कर पाओगे। ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं बना देना है, सिर्फ कड़ी से कड़ी जोड़ते जाना है। जैसे एक चैन होती है ना, कड़ी से कड़ी जुड़ती है, यहाँ पर क्या है, हमें कैंडल से कैंडल जोड़नी है। अब इस एक पॉइंट पर मान लीजिए किसी एक कैंडल का हाई या लो होगा, उसी को हमने मार्क किया है। यहाँ पर भी किसी एक कैंडल का हाई लो होगा, यहाँ पर भी किसी एक कैंडल का हाई या लो ही होगा। जो हमें मार्क करना है वो हाई या लो ही मार्क करना है, हम उसका ओपन या क्लोज मार्क नहीं करेंगे, हाई या लो ही मार्क करेंगे। सो इस चीज़ को अभी हम लोग चार्ट पर देखते हैं चल के। कोशिश कीजिएगा कोई भी चार्ट, मान लीजिए हमने जैसे ब्रिटानिया को ट्रेड किया या टीसीएस, इसके अलावा हम कोई और चार्ट ले लेते हैं, रैंडमली कोई भी चार्ट उठा लेते हैं, Reliance, Reliance bank, Nifty, Adani, HDFC bank, चलिए एचडीएफसी बैंक को ले लेते हैं। ओके, टाइम फ्रेम कोशिश कीजिएगा वन आवर का लगा लीजिए आप।
है ना, वन आवर का टाइम फ्रेम। वॉल्यूम्स को हाइड करेंगे। अब ये देखिए कि ये वाले जो पॉइंट्स हैं जहाँ पर मार्केट ने लो लगाया है, होने वाला क्या है हम नहीं पता लगा सकते, लेकिन जो चीज़ हो चुकी है हम उसको तो रीड कर ही सकते हैं, और अगर हम उसको सही से रीड कर लें तो आगे क्या होने वाला है इसकी कुछ कुछ सही हमको डायरेक्शन मिल जाता है, कुछ कुछ एक्सपेक्टेशन हो जाती है। ये जस्ट प्रिडिक्शन है। अब देखिए मान लीजिए ये एक लो लगा, लो के बाद में एक ये हाई लगा, डायरेक्ट हाई, हाई के बाद में ये अपना एक लो पॉइंट है, लो के बाद में ये हाई, अगेन ये low, high, low, high, low, high, low, high, low, high, और इसको हम छोड़ देंगे। ये जो रेंज आज बनी है इनको हम छोड़ देंगे। अब ये जिगजैग पैटर्न हमने अपना ड्रॉ कर लिया इसके ऊपर। इसके बाद में आप यहाँ पर एक हाई लगाइए, जो आपको हाई पॉइंट्स लग रहे हैं ना, आप यहाँ पर हाई लगाइए अपना। आपके जो लोज लग रहे हैं कुछ इसे पॉइंट पर लग रहे हैं। सिंपली आपने यहाँ पर कुछ भी नहीं किया है, सिर्फ इन पॉइंट्स को पॉइंट आउट कर लिया आपने। ये जो डॉट्स दिख रहे हैं ना, जितने भी डॉट्स आपको दिख रहे हैं, यही इंपॉर्टेंट है। इन डॉट्स को रीड करना है बस। डॉटेड्स को अब मान लीजिए कि ये वाले जो लो पॉइंट्स हैं, लो है या फिर ये हाई हो गया, आपने इन हाइस को मार्क कर लिया। अब इन बिटवीन हम देखेंगे कि और कौन-कौन से मेरे सपोर्ट्स हो सकते हैं। लाइक इनको मान सकते हैं सपोर्ट, क्योंकि यहाँ पर भी प्राइस ने एक स्विंग हाई लगाया। ये वाली जो रेंज है यहाँ पर भी मार्केट ने अपना एक स्विंग हाई लगाया। ये वाला पॉइंट इसको भी हम मार्क कर सकते हैं, यहाँ पर भी मार्केट ने एक स्विंग लगाया। अब हमको काफ़ी हद तक कई सारे सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस पॉइंट्स मिल चुके हैं। हम इन रेंजेस को कर देंगे डिलीट। अच्छा, इनको डिलीट कर दिया। अब इन रेंजेस के पास से आपको काम किस तरह से करना है ये आपको देखना होगा। आपके जो भी एंट्रीज़ के, स्टॉप लॉसेस के जो कंफर्मेशंस हैं, जो पॉइंट्स हैं, आपको उन्हें लगाना है, उनके अकॉर्डिंग ही आपको काम करना है। जस्ट ऐसा नहीं है कि इन मार्किंग्स के पास में आपका स्टॉक आया और आपने उसको ट्रेड कर दिया, ऐसा नहीं करना है। आपको कंफर्म करना है। अगर आप शॉर्ट करना चाहते हो तो वहाँ पर देखिए कि कुछ बियरिश फॉर्मेशंस फॉर्म हो रही हैं, पिन बार बन रही है, या फिर ट्रेडिंग एंट्रीज के ऊपर एक वीडियो हमने पोस्ट किया था अपना, आप उनको देख सकते हो। काफ़ी है, काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी आपको उस वीडियो से। तीन पैटर्न हमने आपको बताए जिनको देख करके आप एंट्री ले सकते हो, एंट्री देख सकते हो अपनी। इन फॉर्मेशंस का आपको यूज़ करना। ये वाली जो रेंजेस हैं आपको, अब मान लीजिए कि आपका H D F C bank को अगर हम फाइव मिनट्स पर देखते हैं अपनी रेंजेस के पास में, तो काफ़ी अच्छा मोमेंटम हमको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और ये वाला जो पॉइंट है, आने वाले समय में क्या हो सकता है कि ये अपने लिए एक रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, सपोर्ट, ये वाला पॉइंट अपने लिए एक सपोर्ट, सपोर्ट, या फिर अपर रेंज हमारे लिए एक रेजिस्टेंस बन सकती है। सो इस तरह से हम इन रेंजेस का काम करेंगे। इसी तरह से हमें जिगजैग्स को देखना है और उन्हें ड्रॉ करना है। ट्रेड करने के लिए हमने आपको बताया कि पैटर्न्स को देखना होगा, हमें इन फॉर्मेशंस के पास में अपने प्राइजेस को देखना है, प्राइस को रीड करना है, उसको देखने की, समझने की कोशिश करनी है। ओके, इसकी और भी आगे काफ़ी एडवांस्ड एनालिसिस होती है जो कि क्लास में हम अपने जितने भी मेंबर्स होते हैं उनको एक एक करके समझाते हैं, बताते हैं, और भी ज़्यादा इसमें वॉल्यूम्स की क्या कन्फर्मेशन, कन्फर्मेशंस होती हैं, ये सारी चीज़ें बताते हैं। बट क्या है कि शुरुआत अगर आप कर रहे हो तो इन फॉर्मेशन से, इन लाइन्स से, जो जिगजैग पैटर्न हम आपको बता रहे हैं, इनसे आपको बहुत मदद मिलेगी। एक स्टेप अपना जमाने में, फर्स्ट स्टेप रखने में प्राइस एक्शन की फील्ड में बहुत मदद आपको इससे मिलेगी। जितने भी वीडियोस हम अपलोड करते हैं सभी में कुछ ना कुछ आपको ऐसा मिलेगा कि जिसको आप अपनी ट्रेड के अंदर अगर ऐड कर लेते हो तो काफ़ी ज़्यादा आपको मदद मिलेगी और ये आपकी एक ट्रेड की जर्नी स्टार्ट हो सकती है एक प्राइस एक्शन ट्रेडर के तौर पर, ना कि indicator based trader. Okay, so इन जितनी भी, जितने भी फॉर्मेशन हमने आपको अभी तक बताई इंक्लूडिंग जिगजैग पैटर्न, आप इसको प्रैक्टिस करो, बहुत ज़्यादा आपकी हेल्प करेगी और बहुत सारे ट्रेडर्स की हेल्प लेते हैं, बहुत सारे ट्रेडर्स का यूज़ करते हैं। बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है और आपको एक एक्सपेक्टेड हाइज और लोज मिल जाते हैं। ये देखिए एक्सपेक्टेड हाइज और लोज आपको ये जिगजैग पैटर्न्स देते हैं। बस क्या है कि थोड़े दिन इसकी प्रैक्टिस करनी होगी, एक सही वे में प्रैक्टिस करनी होगी। अगर ये लेवल्स आपको ड्रॉ करने आ गए तो बहुत सारी आपकी समस्याएं सॉल्व हो जाती हैं। ओके, कोई भी अगर आपको कुछ डाउट है, कुछ क्वेश्चंस हैं, अगर आप कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हो, ज़रूर से ज़रूर हम उसका रिप्लाई करेंगे आपको। ओके, सो आज का ट्रेड और ये कॉन्सेप्ट आई थिंक आपको अच्छा लगा होगा। Okay, so thank you, good bye and अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। देखते हैं अगर हमें कोई, हमें कोई अच्छा ट्रेड मिलता है तो हम उसको ज़रूर आपके साथ शेयर करेंगे। Okay, so thank you, good bye and we will meet again.